दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों जैसा कि बोर्ड पर आप देख पा रहे हैं, आप सभी के बीच में फिर से एक बार फिर हम उपस्थित हैं जो है UP DELED admission 2024 पर। लगातार अगर देखा जाए आपके बीच में एक एक वीडियो हम पर डे प्रोवाइड कर रहे हैं। जितने भी आपके कंफ्यूजन हो रहे हैं वीडियो के माध्यम से हर एक कंफ्यूजन को हम दूर करने का प्रयास कर रहे हैं। आप सभी से मैं निवेदन करना चाहूंगा कि प्लीज अगर वीडियो आप सभी को पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें, ठीक है। चलिए यहां देख सकते हैं आपके बीच में एक एक कंफ्यूजन को मैंने लिख रखा है, आ, जो है देख सकते हैं जितने भी डाउट्स आपके बन रहे हैं। हालांकि मैं आप सभी को बताना चाहूंगा अभी थोड़ी देर बाद हम आपके बीच में लाइव भी उपस्थित होंगे, ठीक है। आप लाइव के माध्यम से अपने और भी जो बन रहे कंफ्यूजन्स को आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए यहां देख सकते हैं, मैं आ, दिखाना चाहूंगा जैसा कि आप यहां बोर्ड पर देख पा रहे हैं। सबसे पहला जो डाउट आपका है, मार्कशीट नंबर में क्या डालें। अभी बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके रिजल्ट नहीं आए हैं, तो वो लगातार हमसे पूछ रहे हैं भैया हमारे रिजल्ट तो नहीं आए हैं, तो आखिरकार ऐसे केसेस में हम मार्कशीट नंबर क्या डालें, ठीक है। फॉर्म रिजेक्ट क्यों होता है और यहाँ फॉर्म करेक्शन होगा या नहीं होगा। आगे देख सकते हैं काउंसलिंग के लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट सरकारी व प्राइवेट को लेकर जो है कॉलेज के मेरिट क्या होंगे, और सीजीपीए और एसजीपीए बनी एक समस्या, डीएलएड कोई ना करे क्यों, ये लगातार आप मुझसे पूछ रहे हैं भैया चलिए डीएलएड कोई मत करिए, क्यों नहीं करिए, ठीक है। ये सवाल उठना बिल्कुल लाजमी है, है ना। आगे यहाँ देखिए 2030 के बाद जो है डीएलएड समाप्त और कम फीस में एडमिशन अगर आपको लेना है तो बिल्कुल आप संपर्क करिएगा। तो चलिए हम एक एक चीजों पर आपके बीच में चर्चा करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा भैया अगर यहां से जो चीजें आपको दी जा रही हैं अगर नहीं समझ में आ रहे हैं तो आप मुझे बताइए, ठीक है। हम आपके बीच में हर संभव प्रयास करेंगे कि आपके जितने भी डाउट्स बन रहे हैं हर एक डाउट्स को क्लियर किया जाए, ठीक है। चलिए यहां सबसे पहला जो डाउट आपका है कि डीएलएड कोई ना करे, लोग कह रहे हैं कि डीएलएड करने से कोई फायदा नहीं होगा, डीएलएड खींच जाता है तीन साल, कभी कभी चार साल तक चला जाता है। देखिए ऐसा कुछ नहीं, अगर रियलिटी हम बात करें तो डीएलएड जो कोर्स की अस्तित्व होती है भैया वो दो ही साल होती है, यानी हर छह महीने पर नियम जो हमारा कहता है, ठीक है, वो दो साल के अंदर आपका डीएलएड समाप्त होना चाहिए, ठीक है। लेकिन कभी-कभी रेयर केस में एक आध दो महीने एक्स्ट्रा चला जाता है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है, इसमें शक संशय नहीं है।
लेकिन एक चीज ध्यान दीजिएगा, ठीक है, बहुत ज्यादा का लोग कह रहे हैं कि डीएलएड तीन साल का चला जाता है, समय हमारा नाजायज जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप बिल्कुल बेफिक्र रहिएगा। अगर आपको भविष्य में शिक्षक बनना है, वो भी प्राथमिक तक के, तो आपके लिए ये डीएलएड सबसे बेस्ट है। बाकी आपको लोग बरगलाने बरगलाने वाले भी तमाम लोग मिलेंगे कि भैया आप डीएलएड मत करिए, डीएलएड का अस्तित्व नहीं है, ठीक है, ऐसा है वैसा है, सारी चीजें आपके बीच में यही लोग प्रोवाइड करेंगे, लेकिन आप उनके बहकावे में मत आइएगा, क्योंकि आप भविष्य के शिक्षक हैं, आप अपने भविष्य की चीजों को समझ सकते हैं कि हम हमारे लिए बेहतर क्या होगा, ठीक है। चलिए, ये चीजें हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए हो, ये मेरे हिसाब से ये निराधार है, आप ऐसे चीजों पर तनिक भी विश्वास न करिए, ठीक है भाई। अगर जो कोर्स दो साल का है तो जाहिर सी बात है कि यार एक आध दो महीने हो सकता है विलंब हो जाए, बट लोग कह रहे हैं कि दो दो तीन तीन साल चला जाता है, ये मेरे हिसाब से बाहर है, ठीक है। आगे यहाँ 2030 के बाद डीएलएड समाप्त, ये अच्छा खासा ट्रेंड कर रहा है, ठीक है। मेरे पास पर डे दो चार लोगों के मैसेज आ ही जाते हैं, है ना। लेकिन मैं आप सभी को बताना चाहूंगा यार ऐसा कुछ नहीं, पिछले कई वर्षों से ये चीजें जब भी डीएलएड का एडमिशन होता है तो वो आपके बीच में फटाक से टपक पड़ता है कि अब आप डीएलएड मत करिए, 2030 के बाद इसका अस्तित्व जो है वो समाप्त हो जाएगा। मैंने आपको क्या बताया है, हम आपको यही बताए हैं कि भैया 2017 के बाद, ठीक है, आ, 2017 के पहले जो है इस डीएलएड का नाम क्या था, बीटीसी था, ठीक है। और जैसे ही 2017 लगा इसका नाम बदल करके डीएलएड कर दिया गया, ठीक है, क्या कर दिया गया, डीएलएड कर दिया गया। अब हम मानते हैं कि 2017 से आज तक डीएलएड आ रहा है, हम मानते हैं कि 2030 के बाद इसका नाम बदल करके कुछ और कर दिया जाए, तो क्या जो लोग बीटीसी किए हैं 2017 से पहले 2015-14 में और जो 2017 में किए, क्या भविष्य में अगर भर्ती आएगी तो 2015 जो 2017 से पहले बीटीसी किए हैं वो एलिजिबल नहीं है? ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। लोग सिर्फ आपको बहका रहे हैं, है ना। तो आप कतई उनकी बातों पर विश्वास ना करें, अगर मेरा माने, अन्यथा की स्थिति में भाई अपने आप में आप स्वतंत्र हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, मुझे उससे आपत्ति नहीं है, ठीक है। तो इन चीजों पर आप तनिक भी ध्यान न देते हुए आप अपने चीजों को आगे कंटिन्यू करिए, ठीक है। बाकी हम आपके लिए हमेशा उपलब्ध हैं, अगर आपको जो भी पूछना है, ठीक है, आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैंने व्हाट्सअप नंबर आपको दिया है, आप व्हाट्सअप पर भी संपर्क कर सकते हैं। मैं बार बार आपसे कहता हूं, आपके कॉल्स मेरे पास दिन भर आते हैं, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूं कि आप अधिकतर चीजें व्हाट्सएप के माध्यम से ही पूछिए ताकि हम आपके डाउट्स को क्लियर कर सकें। आपके फोन थोड़ा सा रिसीव नहीं होते, आपको गुस्सा जरूर आती होगी, लेकिन मैं क्षमा चाहूंगा, फोन आपका रिसीव कम हो पाता है, ठीक है, क्योंकि व्यस्तता कुछ ज्यादा ही होती है। आगे यहाँ कम फीस में अगर आपको एडमिशन चाहिएगा तो आप संपर्क करिएगा, मैंने नंबर आपको प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। नंबर ज्यादातर लोगों के पास पहुंचने की वजह से आपके कॉल दिन भर आते रहते हैं, इस वजह से थोड़ा सा डिस्टरबेंस कुछ ज़्यादा ही हो जाता है, ठीक है। तो बहरहाल नंबर तो मैंने दिया है, आप व्हाट्सएप पर संपर्क करिए यार, ठीक है। चलिए देखिए मार्कशीट नंबर में क्या डालें। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है, है ना, जैसे आपके नेट वाली कॉपी तो आ चुकी है लेकिन अभी ओरिजिनल मार्कशीट आपकी नहीं आई है, तो आप परेशान ना होइए। लोग कह रहे हैं कि भैया हमारी मार्कशीट नहीं आई है तो हम एडमिशन कैसे लेंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जो आपकी नेट वाली आई है उसी से आपका काम हो जाएगा। अगर आपके पास मार्कशीट नंबर नहीं है तो एक ऑप्शन आ रहा है एनए का, ठीक है, एनए का ऑप्शन आ रहा है, आप एनए को फिलअप कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। एनए इसीलिए ऑप्शन ही दिया गया है कि एनए आप फिलअप कर दीजिए अगर आपके पास उपलब्ध नहीं है। ये नॉट अवेलेबल इसका मतलब ही होता है, ठीक है, ये मेरे पास उपलब्ध नहीं है, मैंने एनए फिलअप कर दिया, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन आपके लगातार बन रहे थे, कुछ लोगों ने गलत भी कर दिया है, बट आप थोड़ा सा परेशान ना होइएगा, है ना। ऐसी आ, बाकी चीजें आप सही से फिलअप करिए, नाम है, पिता का नाम है और भी चीजें, ठीक है। एड्रेस वगैरह में अगर नॉर्मल सी गलतियां हो गई हैं तो यार कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बट अपने जो आवश्यक चीज़ें हैं जैसे आपका नाम है, पिता का नाम है, माता का नाम है, और भी डेट ऑफ बर्थ है, मोबाइल नंबर, ये सब सारी चीज़ें अगर कुछ त्रुटियां होती हैं तो थोड़ा सा आपको समस्या का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मार्कशीट नंबर की समस्या का निजात हम उम्मीद करते हैं कि आपका कर दिया है। बाकी एक चीज़ आप पूछ रहे थे कि हमारा रिजल्ट नहीं आया है, हम आवेदन कैसे करेंगे। देखिए अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हम आपको उसके बारे में भी बताएंगे कि अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आप कैसे करेंगे। एक होता नहीं कि गेस मार्किंग करके आप आवेदन कर दीजिएगा, बट अभी मत करिएगा, ठीक है। मैं बता तो जरूर आपको दे रहा हूं, लेकिन अभी इसका यूज मत करिएगा। इसका यूज आप कब करेंगे? इसका यूज आप 5 अक्टूबर के बाद ही करेंगे, ठीक है। 5 अक्टूबर के बाद करेंगे तो जब आप निराश हो जाएंगे कि भैया अब हमारा रिजल्ट नहीं आया तो आप इस चीज का प्रयोग करेंगे, अन्यथा की स्थिति में अभी आप वेट कर लीजिए, ठीक है। हो सकता है आपका रिजल्ट समय से आ जाए ताकि आप समय से अच्छा खासा फिलअप कर सकें। ये तो आपको पता ही है कि संशोधन नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब यहां देखिए फॉर्म रिजेक्ट क्यों होता है, ध्यान दीजिएगा। फॉर्म रिजेक्ट होने के पीछे तमाम रीजन होते हैं, ठीक है। अब पिछली बार लगभग सात आठ हजार लोगों के फॉर्म रिजेक्ट हुए थे। क्यों रिजेक्ट हुआ था, उसके पीछे तमाम बड़ी बड़ी चीजें थी, है ना। हालांकि अब एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर रिजेक्ट की श्रेणी की हम बात करें तो रिजेक्ट, रिजेक्ट भाई देखिए, रिजेक्ट अगर आप बहुत बड़ी गलतियां कर दिए हैं, जैसे आप काउंसलिंग के लिए जा रहे हैं, ठीक है। रिजेक्ट का मतलब यह है कि आप काउंसलिंग जब कराने जाएंगे तो वहीं से आपका सब कुछ कैंसिल होता है, ठीक है। अब पीएनपी को ये थोड़ी ना पता है कि आपने गलत फिलअप किया है या सही फिलअप किया। ये तो जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी काउंसलिंग की प्रक्रिया आपके कॉलेज में कराई जाएगी तब वहां पर कॉलेज वाले आपको पकड़ेंगे, है ना। तो फॉर्म पीएनपी से रिजेक्ट थोड़ा सा कम होता है, है ना।
बाकी एक चीज मैं आपसे बताना चाहूंगा, जो लोग रिजेक्ट रिजेक्ट कर रहे हैं आप बिल्कुल परेशान ना होइएगा, बस इतना आप ध्यान रखिएगा कि आपका फॉर्म गलत ना होने पाए। अगर गलत होगा तो भाई उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे, ठीक है, तो इसलिए आप परेशान ना होइएगा। अब यहाँ फॉर्म करेक्शन होगा या नहीं होगा, मैंने आपको भैया यही चीजें बार-बार बताया है कि आप जो भी फॉर्म में फिलअप करिए वो सही से फिलअप करिए, फॉर्म आपका संशोधन योग्य नहीं है, ठीक है। तो आप इसी चीज को लेकर परेशान हैं, किसी की माइन्यूट सी गलतियां हो रही हैं, चलिए हम फॉर्म को संशोधन कैसे करेंगे, आप कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो अब मुझे आप बताइए, अब आपका फॉर्म अगर गलत हो गया, अगर संशोधन योग्य नहीं, तो मैं क्या उसमें रिप्लाई करूं, ठीक है। लोग रिप्लाई की बातें कर रहे हैं, जिनके कमेंट रिप्लाई योग्य होते हैं उनके कमेंट का रिप्लाई हम 100% करते हैं, है ना। अब आपने खुद ऑफिशियल नोटिस का जिक्र किया था, मैंने आपके बीच में एक एक पॉइंट को कंफर्म किया था, ठीक है, लेकिन आप ध्यान नहीं दिए हैं, है ना। तो इसलिए आप बिल्कुल इसके चक्कर में न रहिए। आप जितने लोग अभी फॉर्म को फिलअप नहीं किए हैं, मैं उनसे बताना चाहूंगा कि आप इस चीज को ध्यान दीजिएगा, अन्यथा की स्थिति में आप भी इसी चीज का रटंत लगाए बैठेंगे कि भैया फॉर्म हमारा किसी तरह से संशोधन हो जाए, ठीक है, लेकिन संशोधन आपका नहीं होगा, है ना। चलिए अब यहाँ देखिए काउंसलिंग के लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट्स क्या होगा। चलिए यह एक मुद्दा हमारा है, आप लगातार हमसे पूछते हैं तो ध्यान दीजिएगा। अगर हम आवश्यक डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपका जो टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट आपके पास जो भी है, ठीक है, प्लस आपका ट्वेल्थ का हो गया, उसके बाद आपका ग्रेजुएशन हो गया, ये तीनों जो है ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर है, ठीक है, सेकेंड ईयर भी है और उसके साथ साथ आपका थर्ड ईयर भी है, ठीक है, ये तीनों आपके लिए कंपलसरी है। यानी फर्स्ट ईयर की मार्कशीट होनी चाहिए, second year, third year, high school, inter, ठीक है। अब कुछ लोगों के पास समस्या होगी कि हमारे पास थर्ड ईयर की नहीं है, फोटोकॉपी वाली है, नेट से जो हमने डाउनलोड किया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपका एडमिशन तब भी हो जाएगा। इसमें कंडीशंस ये दे रखा है इन्होंने, भविष्य में अगर आपके डॉक्यूमेंट, भाई जब देखिए कॉलेज वाले तो कर लेंगे, जब जब डाइट पर वेरिफिकेशन के लिए जाता है उस वक्त आपको ओरिजिनल देना पड़ता है, अगर नहीं देंगे तो उसकी उत्तरदायी आप खुद होंगे, एडमिशन वगैरह वहीं से डाइट से भी कैंसिल होता है, ठीक है। ये रिजेक्ट वाले ध्यान दीजिएगा, एडमिशन भी आपका हो जाएगा, लेकिन अगर जो है आप किसी तरह से या फ्रॉड तरीके से एडमिशन वगैरह लेते हैं, जब डाइट पर आपका डॉक्यूमेंट चेक होने के लिए जाता है, ये जान लीजिए कि डाइट पर 100% जाता है चेक होने के लिए, ठीक है, जब डाइट पर आपका चेक होने के लिए जाएगा तो डाइट से भी आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है, आपका अभ्यर्थन स्वतः ही निरस्त हो जाता है, है ना। तो इस चीज को भी आप ध्यान रखिएगा। हम बात कर रहे थे आवश्यक डॉक्यूमेंट्स, ये तो तीनों आपके हो गए, और आपका बचता है आपका भाई जो आप रैंक कार्ड आपका होगा, रैंक कार्ड अभी आपका आया नहीं है। रैंक कार्ड के साथ साथ आपका अलॉटमेंट लेटर होगा जो आप पाँच पाँच हजार रुपया देकर पेमेंट करेंगे, ठीक है। हालांकि ये सब चीजें हम आपको आगे भी बताते रहेंगे, ठीक है। और आपका होगा आधार कार्ड हो गया, PAN card, sorry Aadhaar card आपका हो गया। अब बाकी आपके पास आय जात निवास होगा ही होगा, ये मैंने आपको बताया। आप लेटेस्ट का तुरंत का बनवा लीजिए, ठीक है, आवेदन की तिथि के पहले का, यानी आवेदन की अंतिम तिथि के पहले का आपके पास होना है। अगर लेट होगा तो भाई आप उसके उत्तरदायी होंगे, ठीक है, उसमें किसी का जोर नहीं होगा, है ना। तो ये सब सारी चीजें आप बनवा लीजिएगा। बाकी आप इसका चक्कर अभी छोड़ करके आप और चीजों पर, भाई अगर आपने आवेदन नहीं किया है तो वो करिए। बाकी अगर आपका कुछ कंफ्यूजन बनता है तो यार अगर आप चैनल पर आ ही गए हैं तो हम एक एक चीजों की जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको किसी दूसरे चैनल पर जाने की जरूरत नहीं होगी। बाकी मैं बताना चाहूंगा, आप अदर स्टेट से अगर बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, अदर स्टेट के अभ्यर्थियों के लिए भी सेम यही रूल्स नियम है। बस आपको ध्यान इस बात का देना है कि आप अपने यहाँ कैटेगरी का लाभ लेते थे, लेकिन जैसे ही आप यूपी में प्रवेश करेंगे आपके कैटेगरी का लाभ आपको नहीं दिया जाएगा। आप ऐसी कैटेगरी से अपने यहाँ भले ही बिलोंग करते हैं, लेकिन मेरे यहाँ आपको जनरल में फाइट करना होगा, ठीक है, बस यही अंतर है। बाकी फीस वगैरह की अगर बात करें तो आप कम फीस में एडमिशन के लिए अगर इच्छुक हैं तो आप संपर्क हमसे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं आपसे बार-बार कहता हूं, आप एडमिशन वगैरह उसी बंदे से कराइए जिसे लगता है कि हमारे देश में ये विश्वसनीयता से काम करेगा, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी, आप अपने आप में स्वतंत्र हैं, आप किसी से भी करवाइए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। बट मुझे दिक्कत इस बात की होती है कि भविष्य में जब आप हमसे कहते हैं कि भैया हमारे साथ अब गलत किया जा रहा है कॉलेज के द्वारा, तो थोड़ा सा वही जो है दिमाग कहता है यार आप जब मैं आपको बता रहा था तो उस वक्त आपने मेरी बातों को नहीं माना, आपने अपने मन से कर दिया। अब मुझसे कहने या ना कहने से कोई फायदा तो होगा नहीं, हम आपके दुखों को तो हर नहीं सकते, लेकिन जब हम उस योग्य थे, जैसे आज हम उस योग्य हैं कि आपको बता सकते हैं, ठीक है, तो आज आप अगर मेरी बात को मान लेते हैं तो ठीक है, अन्यथा की स्थिति में पैसा आपको देना है, इन्वेस्ट आपको करना है, एडमिशन आपको लेना है, वो सब सारी प्रक्रिया आपको करना है, आप अपने आप में स्वतंत्र हैं, ठीक है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं, आप अपने आप में स्वतंत्र हैं, आप कहीं भी एडमिशन लीजिए, ठीक है। अब देखिए सरकारी व प्राइवेट कॉलेज की मेरिट क्या होती है। आप कह रहे थे कि भैया आप सरकारी की ही बात करते हैं, प्राइवेट की बात नहीं करते, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा आप इसको भी ध्यान दीजिए, ठीक है। आ, जो सरकारी और प्राइवेट की मेरिट होती है, चलिए एक एक चीजों पर आप ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा इसे हम इरेज कर देते हैं, बाकी चीजों को हम बताने का प्रयास करते हैं जो गवर्नमेंट कॉलेज की मेरिट है, जो प्राइवेट कॉलेज की बनेगी। चलिए देखिएगा, एक सेकेंड, हाँ ठीक है। देखिए प्राइवेट कॉलेज की जो मेरिट होती है वो आपकी कितनी भी कम रहेगी फिर भी आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है, इसलिए हम प्राइवेट पर चर्चा नहीं करते हैं। बात आती है हमारी सरकारी की, तो मैंने आपको बताया है भैया अगर सरकारी की, अगर आप जनरल से बिलोंग कर रहे हैं तो आपकी मेरिट अगर 235 के ऊपर है, ठीक है, कितना 235 के अगर आपकी मेरिट ऊपर है तो आप जो है आ, किसी भी डाइट के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। बट मैं कंफर्म नहीं कहूंगा, जैसे आप अगर प्रयागराज डाइट की बात करें तो अगर आपकी मेरिट 235 है तो चांस ही कहा जाएगा, वैसे आ, जो है आ, लगभग 90% उम्मीद होगी कि आपको मिल सकता है, ठीक है। बट अगर आपसे पहले कोई ईडब्ल्यूएस लेके आ जाएगा 235 वाला तो पहले वरीयता ईडब्ल्यूएस वालों को दे देंगे, ठीक है। तो इस वजह से आप कट ऑफ का चक्कर छोड़िए, ठीक है। जैसा भी होगा हम चैनल पर यार एक एक चीजों को आपको बताते रहते हैं, ठीक है। लेकिन आप इतना मानकर चलिए, अगर आप इतना मेरिट आपकी बन रही है तो आप हो सकते हैं, ठीक है। ओबीसी की अगर हम बात करें, ठीक है, ओबीसी की अगर बात करें तो कम से कम आप मानकर चलिएगा कि 230 के आसपास में, ठीक है। एससी की हम बात करें तो एससी वाले आप 220 मान सकते हैं, 220 चांसेस कम है, ठीक है। लेकिन एक यहाँ आप 25 बना लीजिए, ठीक है, यहाँ आप 25 कर लीजिए, आप 25 मानकर चलिए। बाकी एसटी की अगर हम बात करें तो एसटी अगर 200 तक भी बनता है तब भी ये डाइट के लिए एलिजिबल हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक की चीजें मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे। बाकी प्राइवेट की भैया आपकी प्राइवेट अगर 180 भी है, ठीक है, तब भी आपका प्राइवेट में हो जाएगा। 190 है तब तो मान लीजिए होना ही होना है, ठीक है। तो ऐसे आपकी मेरिट बनती है। प्राइवेट के लिए ज़्यादा परेशान होना नहीं है, ठीक है। आ, बाकी आप मुझसे जरूर पूछना चाहेंगे कि हमारे लिए प्राइवेट बेस्ट होगा या गवर्नमेंट बेस्ट होगा, इसके बारे में मैंने आपको कल ही बताया था। जैसे अगर हम बात करें, आप प्राइवेट से करना चाह रहे हैं, आपका घर भैया बनारस में है, ठीक है, आपका घर बनारस में है, है ना, आ, हाँ बनारस में आपका घर है और आपको खुदा न खास्ता प्रयागराज डाइट मिल गया है ना, तो आप बनारस से यहाँ आएंगे रहेंगे, पर डे, पर डे का क्या, आप महीने की बात करें तो कम से कम आपका पाँच सात हज़ार रुपये इन्वेस्ट हो ही जाएगा। अब आप दो साल अगर आप गवर्नमेंट में एडमिशन लेते हैं तो आपको पर डे क्लास आना ही आना है, ये मानकर चलिएगा, ठीक है। तो आप जो है पाँच सात हज़ार रुपया, सात हज़ार रुपया कम से कम आप मंथली का मानकर चलिए, आप दो साल चौबीस महीने का जोड़ सकते हैं, ठीक है, कितना आपका हो जाएगा। अब इसी सबसे आप आंकड़ा लगा लीजिएगा। अगर आप अपने आसपास किसी भी प्राइवेट कॉलेज से करते हैं तो हमें लगता है कि जितनी आ, थोड़ा सा गवर्नमेंट की जो फीसें होती हैं वो दो सौ, दस हज़ार दो सौ रुपये, बाकी प्राइवेट की फीसें होती हैं इकतालीस हज़ार रुपये। तो इसी चीज़ को लेकर लोग हिरास जाते हैं, ठीक है, मन थोड़ा सा अधीर हो जाता है, है ना।
तो आप इन चीज़ों को देख लीजिएगा भैया हमें पैसा कैसे क्या करना है, बाकी आप अपने आप में खुद समझदार है, ठीक है। जहाँ तक मेरा मानना है मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी आपका पैसा है, इन्वेस्ट आपको करना है, सब कुछ आपको करना है, ठीक है। ये हो गया। और एक सबसे बड़ा मुद्दा हमारा है सीजीपीए और एसजीपीए का। इसके संदर्भ में देखिए तमाम जो यूनिवर्सिटियां हैं हर के नियम अलग-अलग हैं, है ना। लोग मुझसे कह रहे थे अब क्या ही बताएं, ठीक है, हर चीज़ पर हम चर्चा तो नहीं कर सकते, लेकिन तमाम तरह के आपके कटाक्ष एसजीपीए और सीजीपीए आते हैं, है ना। देखिए इसके बारे में तो हम आपको बता सकते हैं, लेकिन जब नियम सबका एक हो तब, ठीक है। अब कोई यूनिवर्सिटी कैसे कर रही है, कोई यूनिवर्सिटी कैसे कर रही है, अब हम एक जगह से आपके बेस में बैठे हैं, अब मुझे हर यूनिवर्सिटी के बारे में नॉलेज नहीं है, जो मैं बताता हूँ वो फैक्ट कहता हूँ, मुझे सर्वज्ञाता नहीं बनना है, ठीक है। अब कोई दीनदयाल का है, कोई इलाहाबाद का है, कोई बीएचयू का है, ठीक है, कोई गोरखपुर का है, कोई लखनऊ यूनिवर्सिटी का है, ठीक है, कोई इधर आजमगढ़ एक महाराजा सुहेलदेव करके है। ऐसे सर तमाम यूनिवर्सिटियां और हर जगहों पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत सीजीपीए में एसजीपीए में ही दिया जा रहा है। तो मुझे आप बताओ हम कैसे इनके बारे में आपको बता दें, ठीक है। अगर जैसा भी होगा इसके संदर्भ में पीएनपी को अवगत कराया गया है। अगर जो है फॉर्म वगैरह भरने में किसी प्रकार की कुछ संशोधन होता है, लगातार हम लोग प्रयासरत हैं, तो हम आपको चैनल पर बता देंगे, ठीक है। बाकी अगर आपके कुछ कंफ्यूजन्स होते हैं तो आप अपने कंफ्यूजन्स को हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं आज का यह वीडियो यहीं तक। वीडियो में अगर किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत होगी या कुछ पूछना होगा तो हमसे आप जरूर संपर्क करिएगा। कमेंट बॉक्स आप सभी के लिए खुला हुआ है, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स, धन्यवाद।